सभी पेरेंट्स को मेरी तरफ से नमस्ते। आज हम लोग क्लास एट का कंप्यूटर सब्जेक्ट देखेंगे। इसमें इंटरनेट सर्विसेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है सेकंड टर्मिनल के लिए, उन लोगों का बहुत अच्छा है और ये मतलब कॉमन चैप्टर है। बच्चे इसका आंसर जो है, जो इसके एक्सरसाइज होंगे you know, उसका आंसर वो लोग फ़ोन से भी सॉल्व कर सकते हैं और यहाँ जितना हद तक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगा वो मैं ऑलरेडी वीडियो में बता दूँगी। इंट्रोडक्शन में हम लोग सभी जानते हैं कि पूरे चैप्टर का जो होता है वो समरी होता है, स्पेशली इस बुक में तो बहुत अच्छा करके है और क्लास एट के बच्चे ब्लॉक्स बहुत अच्छा बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे टू और थ्री ही ब्लॉक्स बनाए हैं। The internet has a become a fundamental necessity living a working interneting and communicating with people. ये बहुत अच्छा लाइन है एक इंटरनेट को एक्सप्लेन करने के लिए डेफिनेशन है। There are various communication service available that offer exchange information with the individual of और groups like email, instant messaging, news group etcetera. ये सभी जानते हैं। जस्ट आपको एक क्या होता है कि हम लोग जानते हैं पर उस चीज़ को लिखने के लिए एक पर्टिकुलर वर्ड एंड लाइन का ज़रूरत होता है जो उनको यहाँ से उठाना है। Using web services application can easily internet with each other, video conferencing, world wide web, W W W and many other. तो ये थ्री ब्लॉक्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट थे। ऐसे आप देखो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जो है ये भी जानना ज़रूरी है। फिर यहाँ देखिए इंटरनेट सर्विसेज को ये जो फिगर बनाया हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कलर जो है ऐसा है कि ब्लैक लिखा हुआ है ग्रीन में, डार्क ग्रीन में, इसलिए क्लियर नहीं दिख रहा है। ये आप लोग को टेक्स्ट बुक में बनाना है और इसको बनाने के बाद लर्न करना है सारे नाम। क्लासिफिकेशन ये किया हुआ है, इन क्लासिफिकेशंस को आपको बनाना भी है टेक्स्ट बुक में, इवन लर्न भी करना है। अब आते हैं हम लोग टॉपिक्स पे। यहाँ देखते हैं social networking site. Social networking site के लिए ये पूरा है, पर आपको इसको पूरा को लर्न करना है। सोशल नेटवर्किंग साइट का ये जो है ये आपको ड्रॉ करना है। जस्ट इसको आप ज़ेरॉक्स वगैरह ये नहीं करा सकते, आपको कॉपी में ये सारे बनाने हैं। इसमें से आपको ऑप्शनल यहाँ एट दिए हुए हैं, तो आपके क्वेश्चन पेपर में फाइव आते हैं बिकॉज उसमें ऑप्शन रहता है, तो ये सारे बनाने हैं। उसके बाद यहाँ देखिए फोर पॉइंट्स है, तो minimum you have to learn three points. फिर हम लोग देखते हैं माइक्रो ब्लॉगिंग ट्विटर, इसमें है माइक्रो ब्लॉगिंग ये पॉइंट्स और ये, ये बस आपको ये दोनों पॉइंट्स यहाँ से पढ़ने हैं। यहाँ भी हम लोग देख रहे हैं फोर है, ट्विटर का अलग एक फिगर दिया हुआ है, वो आप कर सकते हो। बहुत इसका फिगर बनाना बहुत सिंपल होता है, आप बर्ड बहुत सिंपल तरीके से ड्रॉ करोगे और वहाँ पे ट्विटर जैसे ये लिखा हुआ है, बोल्ड आपको लिखना है।
देखो ई कॉमर्स में एक लाइन दिया हुआ है, e commerce electronic commerce of E C is buying and selling of goods and services और द ट्रांसमिटिंग फंडर्स और data over the electronic network primarily the internet. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इससे आपको वन वर्ड आंसर या फिर टू मार्क्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो आते हैं। यहाँ ई कॉमर्स का ही दिया हुआ है, ये आपको लर्न करना है। फिर बेनिफिट्स कॉमर्स इंक्लूड, इसमें से one two three four five six है, तो you know you have to learn only two और थ्री पॉइंट्स, टू और थ्री पॉइंट्स मैं अलग-अलग आपको पर्टिकुलरली लिख दे रही हूँ। ई बैंकिंग का है, आपको जस्ट रीड करना है, only read not learning. Internet forum यहाँ भी पॉइंट किया हुआ है, ये सारे फो-, सारे पॉइंट्स आपको रीड करने हैं। रीड का मतलब होता है पढ़ के भूल नहीं जाना। मैं और पहले भी बहुत सारी वीडियो में रीड का मतलब होता है आपको पढ़ना है और आपके माइंड में उसको रखना है, और लर्न का मतलब होता है कि डेफिनेशन लाइक दैट आपको एक्यूरेट लाइन टू लाइन बोलना होता है, तो ये आप याद रखोगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हम लोग सभी जानते हैं, यहाँ से video conference save the travelling cost, तो ये सबसे वाइटल लाइन है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का बेनिफिट आपको बोला जा सकता है, तो आप इसमें से जैसे ये बहुत शॉर्ट लाइन है, ये खुद जैसे मैंने, मैंने आपको ब्लॉक करके बनाया है, आप ये advantage of video conferencing, video conferencing can be conduct any time of the day, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ मैं एज ए स्टूडेंट आपको बता रही हूँ कि बहुत छोटा है ये लाइन, तो आपको लर्न करने में बहुत सुविधा होगा। इवन कि आप जब इसको आंसर राइट करोगे क्वेश्चन पेपर में तो that time you feel so easy. इसलिए छोटे-छोटे पॉइंट्स को हमेशा लर्न करना। एक ये है, देखो यहाँ से इसको यहीं तक रखो, तो ऐसे खुद से आपको करना होगा। ऑनलाइन ग्रुप्स नहीं करना है, वॉइस ओवर आईपी नहीं करना है। फिर ईमेल आ जाओ, ये है ईमेल आपको वही है सेम। ये तो ये आपका फिल इन द ब्लैंक्स आता है। The first email was sent by Ray Tomlinson 1971। इसका फिल इन द ब्लैंक्स एकदम श्योर आता है, मुझे पता है। और ये ईमेल की डेफिनेशन है, तो ये आपको लर्न करना है। बा-, बाकी इधर आपको कुछ नहीं करना। वर्ल्ड वाइड वेब का है, देखो ऑलरेडी ये बोल्ड करके लिखा है, इंपॉर्टेंट लाइन है। ये टू पॉइंट्स है, ये टू, इसके दोनों ये पॉइंट्स आपको लर्न करने हैं। Types of website, personal website, you know you have to learn only name. देखो इसीलिए मैंने नेम को हाईलाइट कर दिया है, ओनली नेम।
Community building, blogging website, informational website. तो ये सबका आपको नेम लर्न करना है और ये इन्फॉर्मेशन जितने दिए हुए हैं you have to just read only. बाद बाकी इस चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा लर्न करने का। फिर ये the most common types of protocols, ये नहीं पढ़ना है। समरी में आपको ये पूरी समरी जो है वो अच्छे से लर्न करनी है। इससे क्या होगा कि आप बहुत स्मूथली क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर पाओगे। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है आपका देखो सर्विसेज अवेलेबल इंटरनेट आर, ये लर्न नहीं करके आपको जस्ट रीड करना है, ताकि इसमें से आप कुछ देखो यहाँ नाइन पॉइंट्स दिए हुए हैं तो you know आपको अगर आप अच्छे से इसको रीड करते हो तो फोर फाइव आप ऐसे ही बहुत आराम से कर लोगे। Multiple question, the special character that forms a part of the email next at the rate. Wikipedia organizes type of informational. In order to send message to people through web, you can use social networking technologies. The best example of microblogging, Twitter. Which of the following an example of protocol? All of this. फिर आता है हमारा fill in the blanks. A protocol defines rules of convention for communication between network devices. Yahoo is an example of search engine. Video conferencing allows visual connection between two or more people residents to separate locations. Twitter uses the 140 character limit in text messages. Last, e-commerce is the buying and selling of goods and services over the internet. Next last आते देखिए answer in the following question, write the few lines है, ये आपको आपके बुक में मिल जाएगा। फिर हमने जो वो समरी वहाँ पे मैंने अंडरलाइन किया था वहाँ मिल जाएगा, कुछ यहाँ समरी में इंट्रोडक्शन में मिलने वाला है, और आपको जो भी नहीं मिले तो ये कंप्यूटर है और बहुत आसानी से आपको गूगल में मिल जाएगा। तो ये सारे आप कर लोगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस और ऐसे मिलती रहेंगी जिससे कि आप पढ़ाई इस लॉकडाउन के दौरान कर पाओगे। और इस वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.